Welcome to Shiv Shanti classes. Shiv Shanti classes में आप सभी का स्वागत है। आज का टॉपिक है exercise 2.1 Class 9th का exercise 2.1 polynomial. इसका Introduction आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट पे जा कर के देख लीजिए ताकि ये क्वेश्चन समझने में आपको आसानी हो। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित व्यंजकों में कौन-कौन एक चर के बहुपद हैं और कौन-कौन नहीं हैं, कारण के साथ उत्तर दीजिए। अर्थात कारण भी बताना है कि कौन-कौन से एक चर वाले हैं और कौन-कौन से एक चर वाले नहीं हैं। तो देखते हैं पहला क्वेश्चन, चर क्या होता है, बहुपद क्या होता है, ये सारी चीज़ें हमने पिछली वीडियो में देख चुका है। आपको समझ में नहीं आ रहा हो तो आप पिछले वीडियो देखिए, जो 2.1 का Introduction पार्ट है वो देख लीजिए। तो पहला क्वेश्चन क्या है, four x square minus three x plus three one. तो इसमें चर पद क्या है, चर क्या है, चर पद ये है, चर पद ये भी है, चर पद ये भी है, अर्थात वेरिएबल टर्म। तो variable term four x square भी है और वेरिएबल टर्म थ्री एक्स भी है, बट ये जो टर्म है ये मिल जाते हैं तो एक बहुपद बन जाता है। तो इसमें वेरिएबल कौन सा यूज हुआ है, वेरिएबल हमें यूज हुआ है सिर्फ एक्स। इनमें वेरिएबल कौन सा यूज हुआ है, एक्स। इसके अलावा कोई और दूसरा वेरिएबल यूज हुआ है, सिर्फ एक ही वेरिएबल यूज हुआ है, एक ही चर यूज हुआ है। तो अर्थात पहला क्वेश्चन हमारा एक चर का हो गया। दूसरा क्वेश्चन क्या हो गया, y square plus root two. तो y square plus root two है, इसमें भी चर पद क्या है, चर पद क्या है, वाई स्क्वायर। इसमें चर क्या है, सिर्फ वाई है, उसके अलावा और कोई दूसरा चर है नहीं है। तो हमारा दूसरा क्वेश्चन भी हमारा एक चर का हो गया, एक चर का बहुपद हो गया। तीसरा क्वेश्चन, थ्री, तीसरा क्वेश्चन क्या है, three root t plus t root two. तो ये क्या हो जाएगा, थ्री टी की रूट टू को हम वन बाई टू लिखेंगे प्लस टी रूट टू। तो हम इसे बहुपद कहेंगे ही नहीं। क्यों? क्योंकि हमें जो चर पद होता है, चर होता है, उसकी जो पावर होती है हमेशा पूर्णांक में होना चाहिए, पूर्ण घन होना चाहिए। ठीक, जो वेरिएबल का जो हमारा घात होना चाहिए वो हमारा पूर्ण संख्या होनी चाहिए। ठीक, मतलब होल नंबर होना चाहिए। 0 1 2 3 4 ये होल नंबर होते हैं ना, मतलब natural number plus zero, natural number plus zero, तो ये होल नंबर कहलाता है। तो t की पावर जो भी हमारा वेरिएबल की पावर है वो होल नंबर में होगी, इसके अलावा कोई भी फ्रैक्शन में होगा, कुछ भी होगा, तो हम उसे जो हमारा बहुपद है वो कहेंगे ही नहीं, वो बहुपद होगा ही नहीं, वो पॉलिनोमियल होगा ही नहीं। तो हमारा तीसरा क्वेश्चन बहुपद है ही नहीं। कारण क्या था ये हमने बता दिया कि जो हमारा वेरिएबल का पद है वो ज़्यादा है। और फोर्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है, y प्लस टू की पावर y। अब ये y को यदि ऊपर ले जाएंगे तो y प्लस क्या हो जाएगा, टू वाई की पावर माइनस वन हो जाएगा। तो ये भी माइनस वन है, जबकि हमारे में क्या होना चाहिए, पूर्ण संख्या होनी चाहिए। तो ये भी हमारा पॉलिनोमियल नहीं है, ठीक, ये भी नहीं है, ये भी नहीं है। अब तीस पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। पांचवा क्वेश्चन क्या है, x की पावर टेन प्लस वाई की पावर थ्री प्लस टी की पावर फिफ्टी। तो इसमें क्या है, चर पद क्या है, x की पावर टेन भी है चर पद, y की पावर थ्री भी है चर पद और t की पावर फिफ्टी फिफ्टी भी है चर पद। लेकिन चर क्या है, चर x y t, ये तीन तीन चर है, अर्थात ये तीन चर का बहुपद है। कितने चर का बहुपद है, तीन चर का, क्योंकि इसमें तीन चर यूज हुए हैं, तीन वेरिएबल यूज हुए हैं, ठीक। अब ये क्वेश्चन को कैसे लिखना है वो देखते हैं। अब ये सारी चीज़ें जानते होंगे, सब्सक्राइब कर लीजिएगा जो नए बच्चे हैं, हैं, और बेल आइकन प्रेस कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा और वीडियो को शेयर भी कर लीजिए। हमारे पुराने वीडियो देखने के लिए यहाँ पे जाइएगा, Shiv Shanti Classes पे क्लिक करेंगे तो ये पेज खुलेगा। यहाँ से प्लेलिस्ट पे जाएंगे तो सारे प्लेलिस्ट आपको दिख जाएंगे, टेंथ क्लास के भी और नाइन्थ क्लास के भी। तो यहाँ से आप जा करके हमारे पुराने वीडियो सारे देख सकते हैं। तो ये देखिए वही क्वेश्चन है जो हमने बताया। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, एक चर के बहुपद हैं क्योंकि चर घात एक प्राकृतिक संख्या है, ठीक, इसमें भी है जो क्योंकि चार घात एक प्राकृतिक संख्या है। तीसरा क्वेश्चन क्या है, जो हमारा बहुपद था ही नहीं, यह एक चर का बहुपद नहीं है क्योंकि चर का घात एक भिन्नात्मक संख्या है, कोई प्राकृतिक संख्या नहीं है, अर्थात प्राकृतिक संख्या होनी चाहिए या कि पूर्ण संख्या होनी चाहिए। फोर्थ क्वेश्चन भी है, यह एक चर का बहुपद नहीं है, यही कारण है क्योंकि यह प्राकृतिक संख्या, इसकी पावर है, प्राकृतिक संख्या में नहीं है। फिफ्थ क्वेश्चन क्या है, यह एक चर के बहुपद नहीं है बल्कि यह तीन चर के बहुपद है, ठीक। तो आपने ये सारे क्वेश्चन कैसे लिखना है ये देख लिया। ये हिंदी वालों के लिए है और ये इंग्लिश वालों के लिए है। ब्रैकेट के अंदर जो भी रहेगा वो इंग्लिश वालों के लिए है, क्वेश्चन सेम ही है। तो चलिए सेकंड क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या कह रहा है, निम्नलिखित में प्रत्येक के एक्स स्क्वायर का गुणांक निकालना है, अर्थात coefficient of x square, coefficient of x square निकालना है। तो पहला क्वेश्चन क्या है, two plus x square plus one plus x, two plus x square plus x. तो एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या है, मतलब एक्स स्क्वायर के साथ जो भी वेरिएबल होता है उसे हम एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट कहेंगे, एक्स स्क्वायर का गुणांक कहेंगे। तो एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, एक है, तो इसका गुणांक क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन क्या है, two minus x square plus three x, ये थ्री एक्स कहलाएगा, नहीं एक्स की पावर थ्री है, एक्स की पावर थ्री है सॉरी। तो इसमें क्या हो जाएगा, एक्स के साथ क्या है, एक्स स्क्वायर के साथ क्या है, वन है, लेकिन किसमें है, माइनस में है, क्योंकि हम सारी चीज़ें प्लस में लेते हैं, ठीक है ना। तो ये क्या कहलाएगा, इसे हम कैसे लिख सकते हैं ये हम बताते हैं आपको। Two minus two plus minus x square plus x cube ऐसे लिखेंगे। तो ये हमारा माइनस वन है, दूसरे वाले का, क्योंकि हम जो भी x का गुणांक लिखते हैं वो साइन के साथ लिखते हैं, ये जरूर ध्यान रखिएगा। ठीक, थर्ड क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्ड क्वेश्चन हमारा कह रहा है pi by two x square plus x. तो एक्स स्क्वायर का गुणांक अर्थात एक्स स्क्वायर के साथ जो भी हमारा वेरिएबल पर, जो भी हमारा कांस्टेंट पद है, कांस्टेंट टर्म है, वो हम बताएंगे। तो एक्स स्क्वायर के कांस्टेंट नंबर क्या है, पाई बाई टू। तो हमारा थर्ड क्वेश्चन में क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का गुणांक क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर का कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, पाई बाई टू, मतलब कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर क्या हो जाएगा, पाई बाई टू। ठीक, फोर्थ क्वेश्चन क्या है, root two x minus one. तो यहाँ पे एक्स स्क्वायर का गुणांक निकालना है, तो एक्स स्क्वायर तो इसमें प्रेजेंट ही नहीं है, इस क्वेश्चन पे एक्स स्क्वायर तो है ही नहीं, x square is not present है, हेंस नो कोफिशिएंट, अर्थात इसका कोफिशिएंट क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि यहाँ एक्स स्क्वायर नहीं है, इसलिए इसका गुणांक शून्य होगा। ठीक, ये सारी चीज़ें भी आपको समझ में आ गई होगी।